गईज ये तो हम सभी जानते हैं और कई दफ़े अपने वीडियो में बोल भी चुके हैं that cricket is a gentleman's game लेकिन first class cricket, leagues और international cricket में कई ऐसे incidents हुए हैं जहांपर players अपना हापा को बैठे और हाता पाही तक बात पहुंच चुकी भी for example, श्रीसंथ को मारे गए थपड को ही ले लेते हैं भजी on the field, lost his control और वीज मैदान में ही उन्होंने श्रीसंथ को थपड जब दिया था लेकिन क्या Indian cricket history में ये पहली बार हुआ था? भई थमनेल देखकर तो आप सभी समझी गए होंगे कि हम आज किस player के बारे में बात करने जा रहे हैं Hello viewers, Cricket Line Guru चैनल में आप सभी का स्वागत है भई, आज के इस news junction में हम आप से share करेंगे दे नवाब और नजब गर्ड और सलामी बनलेबाज विरेंदर सहवाग के उस incidents के बारे में जिसके चलते उस समय के कप्तान सौरफ गाउंग ली काफी नाराज हुए थे साथी साथ dressing room का जो महौल था वो काफी बदल गया था वेल हाल फिलाल इंडियन टीम इंग्लेंड टोर पर है और ये मामला भी इंग्लेंड टोर से जुड़ा हुआ है तो दोस्तों इसे discuss करने का ये एक और reason है ये बात है 2002 की जब जॉन राइट इंडिया टीम के कोच हुआ करते थे और इंडियन टीम इंग्लेंड का दोरा कर रही थी और उस टीम में हमारे विस्पोटक बल्लेवाज विरेंदर सेवाग भी शामिल थे हाला कि वो उस बीच एक खराब दोर से गुजर रहे थे बट ऐसे में उन्हें थपड मारना वो भी इंडियन टीम के कोच द्वारा ये आखिर कितना justify करता है आज हम इस वीडियो में आप से जानना चाहेंगे तो अपने जबाब हमें comment section में जरूर दीजेगा अब जो लोग इस incident से वाकिप नहीं है उन्हें बता दे कि इस पूरी घटना के बाद बड़ा बावाल खड़ा हुआ था और उस समय के कप्तान सौरव गाउंली यानिकि हमारे दादा बेहद नाराज हुए थे हाला कि ये बात तो माननी पड़ेगी कि सौरव भले ही अपने players को कुछ भी कहते लेकिन कोई third person उनके players से और उनकी team से कभी कुछ नहीं कह सकता था और वो कभी expect और accept नहीं कर सकते थे और सेवाग को थपर लगने के बाद as a captain of the Indian cricket team उनका role बेहत crucial हो गया था क्योंकि वो head coach जॉन राइट से माफी मंगवाने के लिए अड़ चुके थे अब उस वक्ट राजीव शुकला जी team के manager हुआ करते थे सौरव दौंगली गए उनके पास और उन्हें इस पूरे incident के बारे में बताया और insist किया कि जॉन को सेवाग से माफी मागनी चाहिए अब जब राजीव शुकला जॉन राइट के पास जाते हैं इस पूरे incident के बारे में बात करने के लिए तो जॉन का ये counter होता है कि as a teacher उन्होंने सेवाग पर गुज़ा उतारा था और ये साफ किया कि उन्होंने सेवाग को सिर्फ धक्का दिया था और थब पर बिल्कुल नहीं मारा था क्योंकि वो लगातार एक ही गलती कर रहे थे जो कि जॉन राइट को बरदाश नहीं हुई थी अब दोस्तों यहाँ पर बात यह आती है कि जब आप एक international level पर country को प्रेजेंट कर रहे होते हैं तो ऐसे में एक coach का player पर physically हाथ उठाना या फिर धका देना किस हद तक justify करता है भाई आजकल बाबा भी एक उम्र के बाद बच्चे पर हाथ उठाना बंद कर देते हैं तो यहाँ पर ऐसे में ये इंसिडेंट आपके according कितना वाजब है हमें अपना जवाब इस बारे में comment section में जरूर दीजेगा तो अब इस पूरे इंसिडेंट के बाद सौरब डाउनली तो अड़ चुके थे कि जॉन राइट को सहवाग से माफी मांगनी चाहिए वेल अब इस पूरे इंसिडेंट में सचिन तेंदुलकर का कहना और उनकी राय कुछ हो रही थी उन्होंने राजीव को बताया कि अगर हेड कोच ही टीम मेंबर से माफी मांगेगा तो हम और क्या एक्सपेक्ट कर सकते हैं और ऐसे में उनका यानि की जॉन राइट का सहवाग से माफी मांगना वाजब नहीं है तो भाई इस तरह से राजीव शुकला ने सहवाग को संजाब हुझा कर इस पूरे मामले पर बिट्टी डाली और इंडियन क्रिकेट टीम में एक बड़ा बवाल होने से चल गया दोस्तों एक बार फिर इस पूरे मामले में आपकी क्या राय है हमें कमें सेलिशन में जरूर बताइएगा और इसी के साथ ही दोस्तों अगर आप चाहते हैं कि हम इंडियन क्रिकेट टीम और इन जनरल क्रिकेट से रिलेटेड और ऐसी घटनाए आपके सामने लेके आए तो हमें अपना फीट बाक जरूर दीजेगा आज के वीडियो बस इतना ही फिर हाजर होंगे क्रिकेट की तमाम अप्डेट के साथ so stay tuned and keep watching Cricket Line Guru क्रिकेट की तमाम लेटेस्ट अप्डेट्स चानने के लिए सब्सक्राइब करें क्रिकेट लाइन गुरू चैनल को और बेल आइकन प्रेस करें जिससे आप किसी भी वीडियो को मिस ना करें Also, follow us on Instagram for quick updates